क्या आप जानते हैं कि वैलेंटाइन डे क्यों मनाते हैं और वैलेंटाइन डे की हिस्ट्री क्या है? तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। हेलो, मेरा नाम है प्रियंका सैनी और आप देख रहे हैं PSBV Films पर एक और कमाल की स्टोरी जो आपने शायद ही पहले कभी सुनी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे देश भारत को त्योहारों का देश माना जाता है क्योंकि यहाँ सभी लोग मिलकर एक साथ सारे त्योहारों को खुशी से मनाते हैं, जैसे होली, दिवाली, ईद, क्रिसमस एटसेट्रा। भारत में जितने भी प्रकार के त्यौहार मनाए जाते हैं उन सभी त्योहारों के पीछे एक सच्ची कहानी होती है जो इतिहास के पन्नों पर लिखी गई है और वो सभी त्यौहार सदियों से चली आ रही है और एक रिवाज की तरह बन गई है जिसे सभी लोग अपने अपने तरीके से मनाते हैं। एक और ऐसा ही दिन है जो वैलेंटाइन डे के नाम से जाना जाता है। इस दिन को हम प्यार का दिन कहते हैं और हर साल फरवरी के महीने को प्यार का महीना कहते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि क्यों 14 फरवरी को ही हम वैलेंटाइन डे मनाते हैं? इस दिन के पीछे भी एक कहानी है जिसके बारे में शायद ही आप लोगों को पता हो, लेकिन अगर नहीं पता तो आज मैं आपको इसकी कहानी बताऊंगी कि आखिर हम वैलेंटाइन डे क्यों मनाते हैं और इस दिन की हिस्ट्री क्या है। वैलेंटाइन डे एक व्यक्ति के नाम पर रखा गया है जिसका नाम वैलेंटाइन था। इस कहानी के दिन की शुरुआत प्यार से बिल्कुल नहीं हुई। ये कहानी एक दुष्ट राजा और एक संत वैलेंटाइन के बीच हुई मुठभेड़ के बारे में है। इस दिन की शुरुआत होती है रोम की तीसरी सदी से, जहां एक अत्याचारी राजा हुआ करता था जिसका नाम क्लाउडियस था। एक अकेला सिपाही एक शादीशुदा सिपाही के मुकाबले जंग में अच्छा प्रदर्शन कर सकता है, क्योंकि शादीशुदा सिपाही को हर वक्त बस इसी बात की चिंता लगी रहती है कि उसके मर जाने के बाद उसके परिवार का क्या होगा, और इसी चिंता से वो जंग में अपना पूरा ध्यान नहीं दे पाता है। यही सोचकर क्लाउडियस ने ऐलान किया कि उसके राज्य का कोई भी सिपाही शादी नहीं करेगा और जिस किसी ने भी उसके इस आदेश का उल्लंघन किया तो उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। राजा के इस फैसले से सभी सिपाही दुखी थे और उन्हें ये भी पता था कि फैसला गलत है, लेकिन राजा के डर से किसी ने भी इसका उल्लंघन करने की हिम्मत नहीं की और उनकी इस आज्ञा का पालन करते हुए मजबूर हो गए। लेकिन रोम के संत वैलेंटाइन को ये नाइंसाफ़ी बिल्कुल मंजूर नहीं थी, इसलिए उन्होंने राजा से छुपकर युवा सिपाहियों का मदद किया और उनकी शादी करवाने लगे। जो भी सिपाही अपनी प्रेमिका से शादी करना चाहते थे वो वैलेंटाइन के पास मदद मांगने जाते थे और वैलेंटाइन उनकी मदद भी करते थे और उनकी शादी करवा देते थे। इसी तरह वैलेंटाइन ने बहुत से सिपाहियों की गुप्त शादी करवाई, लेकिन सच ज़्यादा दिन तक नहीं छुपता। वैलेंटाइन के इस कार्य के बारे में भी क्लाउडियस के राजा के कान में खबर पहुंच चुकी थी। वैलेंटाइन ने राजा के आदेश का पालन नहीं किया, इसलिए राजा ने वैलेंटाइन को सजाए मौत सुना दी और उन्हें जेल के अंदर डाल दिया। जेल के अंदर वैलेंटाइन अपनी मौत की तारीख का इंतज़ार कर रहे थे और एक दिन उनके पास जेलर आया जिसका नाम एस्टेरियस था। रोम के लोगों का कहना था कि वैलेंटाइन के पास एक ऐसी दिव्य शक्ति है जिसके इस्तेमाल से वे लोगों के रोग से मुक्ति दिला सकते हैं। एस्टेरियस की एक अंधी बेटी थी और उसे वैलेंटाइन के पास बसी जादुई ताकत के बारे में पता था, इसलिए वो वैलेंटाइन के पास जाकर उनसे विनती करने लगा कि उसकी बेटी की आंखों की रोशनी को अपनी दिव्य शक्ति से ठीक कर दे। वैलेंटाइन एक नेक दिल के इंसान थे और वो सबकी मदद करते थे, इसलिए उन्होंने जेलर की भी मदद की और उनकी अंधी बेटी की आंखों को अपनी दिव्य शक्ति से ठीक कर दिया। उस दिन के बाद से वैलेंटाइन और एस्टेरियस की बेटी के बीच बहुत ही गहरी दोस्ती थी और वो दोस्ती कब प्यार में बदल गई उन्हें पता नहीं चला। एस्टेरियस की बेटी को वैलेंटाइन की मौत होने वाली है ये सोच सोच कर बहुत ही गहरा सदमा लग गया था और आखिरकार वो दिन 14 फरवरी आ गया था जिस दिन वैलेंटाइन को फांसी लगने वाली थी। अपनी मौत से पहले वैलेंटाइन ने जेलर से एक कलम और कागज़ मांगा और उस कागज़ में उन्होंने जेलर की बेटी के लिए अलविदा संदेश लिखा। पन्ने के आखिर में उन्होंने लिखा, तुम्हारा वैलेंटाइन। ये वही लफ्ज़ है जिसे लोग आज बहुत पसंद करते हैं और याद करते हैं। वैलेंटाइन के इस बलिदान के वजह से 14 फरवरी को उनके नाम से रखा गया और इस दिन को पूरी दुनिया में सभी प्यार करने वाले लोग वैलेंटाइन को याद करते हैं और एक दूसरे के साथ प्यार बांटते हैं। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको यह स्टोरी अच्छी लगी और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारियाँ प्राप्त हुई होगी। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको स्टोरी कैसी लगी और आप किस तरीके से इस बार अपना वैलेंटाइन सेलिब्रेट करने वाले हैं।